दोस्तों, घर से बाहर निकलते ही हमारा सबसे पहले जिस चीज़ से सामना होता है वो है pollution. इसी वजह से हम घर से ही पूरी तरह से पैक होकर तैयारी के साथ बाहर निकलते हैं, जिससे इस pollution का कोई भी बुरा असर हम पर ना हो। पर पता है, इस pollution के सबसे बड़े जिम्मेदार हम खुद ही है। इंसानों ने ही pollution को जन्म दिया है। हम सभी ने बचपन में पढ़ा है, pollution तीन प्रकार के होते हैं। वो है आवाज़ यानी साउंड pollution, पानी यानी वाटर pollution और हवा यानी एयर pollution. Agar insaan नहीं होता तो शायद ही कभी pollution पैदा हुआ होता। इसे बनाया भी हमने ही है और इससे ज़्यादा तकलीफ भी अब हमें ही झेलनी पड़ रही है। जानकारों के अनुसार हम लोगों ने pollution का स्तर को इतने हानिकारक रूप से बढ़ा दिया है, अब खुली हवा में सांस लेने में भी हमें तकलीफ होने लगी है। अगर हम इसी तरह से इस pollution को बढ़ाते रहे तो जल्द ही हमारा जीना बद से बदतर हो जाएगा और 100 से 150 सालों में हम पृथ्वी के सुंदर वातावरण को पूरी तरह से नष्ट करने में सफल ज़रूर हो जाएंगे। पर कुछ जानकारों का ये कहना है कि पिछले कुछ सालों में कई लोगों ने जागरूकता दिखाते हुए इस मामले को गंभीरता से लिया है और इसके बारे में अवेयरनेस फैलाने का काम शुरू किया है, जो कि एक नई शुरुआत हो सकती है हमारी हरी भरी ज़िंदगी की तरफ। लेकिन दोस्तों, ये काफ़ी नई है, क्योंकि आज भी ज़्यादातर लोग इस pollution को बिना सोचे समझे बढ़ाने में लगे हैं। कभी आतंकी हमलों के रूप में, कभी जातिवाद के नाम पे, तो कभी सिर्फ अपनी ताकत दिखाने के लिए। सबको अपनी पावर दिखानी है, लेकिन ऐसा ही चलता रहा तो तीसरा महायुद्ध शुरू होने में देर नहीं लगेगी। या फिर किसी आतंकी संगठन को आधुनिक हथियार बनाने की तरकीब मिल जाए तो इस धरती का विनाश होने से कोई नहीं बचा सकता। इसके अलावा अमेरिका, रशिया, चाइना, ईरान, हमारा देश इंडिया, पाकिस्तान और कोरिया जैसे देश लगातार ग्लोबल पावर की रेस में लगे हुए हैं। इनके बीच कब कोई परमाणु युद्ध छिड़ जाए कुछ नहीं कहा जा सकता। दोस्तों, अगर आप हमारे इतिहास का कोई भी पन्ना खोल के देखोगे तो आपको ऐसी कई लड़ाइयों के बारे में पढ़ने को मिलेगा, लेकिन तब आज की जैसे लेटेस्ट टेक्नोलॉजी नहीं थी, फिर भी वो लड़ाइयाँ बहुत ही हानिकारक साबित हुई थी। तो सोचो, अगर ऐसी लड़ाइयाँ आज के दौर में हुई तो इन खतरनाक आविष्कारों के बदौलत वो बहुत ही संहारक और विनाशकारक साबित हो सकती है। शायद से हमारी पूरी सृष्टि ही तबाह हो जाए, तहस नहस हो जाए। या फिर हमारा नज़दीकी पड़ोसी चाइना फिर कोई नया कोरोना वायरस जैसा घातक बायोवेपन अपनी जिद के चलते बना दे और पूरे विश्व में फैला दे, तो निश्चित तौर पर मानव समाज का सफाया तो अटल है।
इन सब से ये बात तो तय है कि अगर ऐसा ही चलता रहा तो भविष्य में हम हमारे इन्हीं हाथों से पृथ्वी का विनाश कर देंगे और पृथ्वी हम इंसानों के रहने योग्य कतई नहीं बचेगी। लेकिन तब तक शायद साइंस ने इतनी प्रगति कर ली होगी कि इंसान ने खुद के लिए अंतरिक्ष में सेफ जगह बना ली हो, जैसे अंतरिक्ष में स्पेस स्टेशन या फिर किसी और ग्रह को ही अपना नया घर बना लिया हो। पर तब हमारी इस खूबसूरत धरती का क्या हाल होगा, कौन पूछेगा? ये कभी सोचा है? हम जिसे माँ का दर्जा देते हैं, जिसे हम मदर नेचर बोलते हैं, इसका क्या होगा? वो किस हाल में होगी? यहाँ पर बसे पेड़ पौधे, जीव जंतु, सबका क्या होगा? वो जीवित भी होंगे या नहीं? दोस्तों, हम आज के हमारे इस वीडियो में इसी विषय के बारे में बात करेंगे कि अगर कभी इंसान पृथ्वी को छोड़कर गया और हजारों सालों बाद हमारे फ्यूचर की पीढ़ी के रूप में अपनी मदर नेचर से मिलने वापस आया तो उसे हमारी ये पृथ्वी कैसी दिखेगी? जिस दिन हम यहाँ से चले जाएंगे अपने नए घर की खोज में, तब यहाँ का मंजर कैसा होगा जानते हो? दोस्तों, ये किसी हॉलीवुड फिल्म के दृश्य जैसा होगा। लाखों करोड़ों छोटे बड़े रॉकेट्स धरती से आसमान की ओर उड़ते नजर आएंगे और ऊपर अंतरिक्ष में जाकर बड़ी मदरशिप से जुड़ जाएंगे। जैसे ही यहाँ से आखिरी रॉकेट चला जाएगा, सबसे पहले एक चीज होगी, वो है सन्नाटा। जी हाँ दोस्तों, चारों तरफ घंघोर सन्नाटा छा जाएगा, क्योंकि जो भी आवाजें हमें आज सुनाई देती है वो सभी हम ही लोगों की इजाद की है। चाहे वो गाड़ियों की आवाज हो, फैक्ट्रियों से निकलती हुए मशीनों की आवाज या फिर ट्रैफिक सिग्नल का शोरगुल हो, ये सभी आवाजें बंद हो जाएगी और पूरी तरह से पृथ्वी पर एक गहरा सन्नाटा छा जाएगा, जिससे ये साउंड pollution बिल्कुल जीरो हो जाएगा। फिर आप ये बोलोगे कि जो उपकरण सूरज की रोशनी से चल रहे हैं या ऑटोमेटिक मोड पे है, उनका क्या होगा? पर दोस्तों, आप एक बात भूल रहे हो, हर एक चीज को रिपेयरिंग और रेगुलर चेकिंग की जरूरत होती है ताकि वो ठीक से बिना रुके चल सके। अगर यही ना हो तो एक ना एक दिन उसका बिगड़ना या टूटना तय है। एग्जाम्पल के तौर पर हम न्यूक्लियर रिएक्टर को ही ले लेते हैं। वैसे तो इसमें 2 साल में एक बार फ्यूल भरना पड़ता है, लेकिन कोई भी ऑपरेटर ना होने की वजह से उनके ऑटोमेटिक कंप्यूटर्स 2 साल होने के बाद इसे बंद करने की प्रक्रिया शुरू कर देंगे और वो ऑटोमेटिकली बंद हो जाएंगे। अगर ऐसा नहीं हुआ तो कंटिन्यू चलते रहने की वजह से उनमें खराबी आकर वह ब्लास्ट भी हो सकते हैं और उनमें से जो भी हानिकारक रेडियो एक्टिव तरंगे निकलेगी, इससे यहाँ रहने वाले जीव जंतुओं पर बहुत बुरा असर होगा। शायद इनका विनाश भी हो सकता है। ये तरंगे इतनी जहरीली होती है।
और न्यूक्लियर ब्लास्ट की वजह से आसमान में चारों तरफ जहरीली गैस फैल जाएगी, जिससे सूरज से निकलती धूप को ये पूरी तरह से रोक देगी और पृथ्वी पर सूरज की रोशनी नहीं पहुंच पाएगी। और धूप ना मिलने की वजह से सभी वन्य जीवन, पेड़ पौधे नष्ट हो जाएंगे। पृथ्वी से इंसानों के जाने के बाद सबसे ज्यादा कोई हमें याद करेगा तो वो है हमारा पालतू कुत्ता। कुत्ता एक ऐसा जानवर है जो सबसे ज्यादा हम इंसानों पे डिपेंड रहता है। ज्यादातर कुत्ते खुद से शिकार नहीं करते, वो इंसानों ने दी गए या फेंके गए खानों पर निर्भर होते हैं। इसी से वो अपना पेट भरते हैं। तो दोस्तों, ऐसा भी हो सकता है हमारे जाने के बाद वो अपने मालिक को खो जाने के गम से हो या भूख से हो, वे मर जाएंगे। इसी तरह जो जानवर चिड़ियाघरों में बंद है वो भी खाना ना मिलने की वजह से तड़प तड़प के मर जाएंगे। इसके अपोजिट जंगल में जो जंगली जानवर रहते हैं उनके लिए कोई पाबंदी नहीं होगी, उनकी हदें और इलाके बढ़ जाएंगे। जो अब इस जंगल में रहते हैं वो बेखौफ होकर सड़कों पर उतर जाएंगे और उजड़े हुए शहरों में, गांवों में घूमने लगेंगे। ये सारा इलाका उन्हीं का हो जाएगा। इंसानों के ना रहने की वजह से उनके द्वारा फैलाए गए इस pollution का धीरे धीरे अंत हो जाएगा और कुछ ही सालों में धरती पर चारों तरफ हरियाली छा जाएगी। इंसानों द्वारा बनाए गए बिल्डिंगें और ब्रिजेस खराब होने लगेगी, सब पर समय का असर दिखाई देने लगेगा। और रेगिस्तान के नज़दीक बसे शहरों और गांवों को शायद अपनी रेत के तूफानों से पूरी तरह से ढक देंगे। कई किलोमीटर ऊंची रेत के पहाड़ों से सारे गांव और शहर ढक जाएंगे। और करीबन 100 साल बाद बदलते मौसम और बढ़ते पेड़ पौधों की वजह से सब कुछ टूट फूट जाएगा। घर महल खंडर हो जाएंगे। लोहे के धातु से बने कंस्ट्रक्शन को गंज पकड़ने लगेगी। और इसके अलावा 200 से 300 सालों में मनुष्य के बनाए सारी बड़ी बड़ी चीजें जैसे कि ब्रिज और टनल्स गिर जाएंगे, रेल की पटरियां उखड़ जाएगी या फिर मिट्टी में मिल जाएगी। लेकिन शायद हमारे पुराने किले वैसे ही रह जाएंगे क्योंकि वो पत्थर से बने हैं और पत्थर वातावरण का प्रतिरोध करता है और अपनी जगह अटल रहता है तब तक जब तक कोई दूसरा उसे जानबूझकर उसकी जगह से हिला ना दे। और ऐसा होना इंसानों के ना होने के वजह से मुमकिन नहीं होगा। लेकिन आने वाले 10,000 सालों बाद ये किले भी पूरी तरह से नष्ट हो जाएंगे। सोचो, अगर भविष्य में 50,000 सालों बाद हमारी एडवांस पीढ़ी पृथ्वी पर वापस आए तो उन्हें हमारी ये पृथ्वी वैसे ही देखने को मिल सकती है जैसे कि वो हम इंसानों के पहले हुआ करती थी।
जहां चारों तरफ घने जंगल और कुदरत के वो खूबसूरत नज़ारे देखने को मिलेंगे, जहां कुदरत के तराशे हुए पहाड़, नदी और झरने और नए नए वन्य जीव देखने को मिलेंगे। ये सारा दृश्य ऐसे दिखाई देगा मानो हम स्वर्ग के किसी सुंदर जगह में घूम रहे हो। लेकिन दोस्तों, क्या आप जानते हो, इंसानों द्वारा बनाया गया एक स्ट्रक्चर पृथ्वी पर लाखों सालों तक ऐसे ही बना रहेगा। इसका नाम है माउंट रशमोर। ये ग्रेनाइट पत्थरों पर खुद ही एक नक्काशी है। विश्व के सबसे शक्तिशाली देश अमेरिका ने अपने महान नागरिक, जिनमें George Washington, Thomas Jefferson, Theodore Roosevelt और अब्राहम लिंकन के सम्मान में माउंट रशमोर की स्थापना की थी। ग्रेनाइट पत्थर को हीरे के बाद पृथ्वी पर सबसे कठोर पदार्थ माना जाता है। साथ ही ये ग्रेनाइट किसी अन्य तत्वों से ज़्यादा रिएक्शन भी नहीं करता, जिस कारण इसके नष्ट होने की गति भी बेहद धीमी है। ये नक्काशी 1700 मीटर ऊंचे पहाड़ पर बनी हुई है, जिस कारण इस पर नमी की मार भी बहुत कम होती है। दूसरा, ये अमेरिका के साउथ डकोटा में है, जहां बारिश भी ना के बराबर होती है। वैज्ञानिकों के कैलकुलेशंस के अनुसार ये नक्काशियां 70 लाख सालों से भी ज्यादा यूं ही बनी रह सकती है। अरे हाँ दोस्तों, और एक चीज तो हम सब भूल ही गए, ये चीज भी करोड़ों सालों तक पृथ्वी पर रहेगी, वो है प्लास्टिक। प्लास्टिक लाखों साल लगा देता है डिकम्पोज होने में। असल में ये पॉलीमर से बना होता है। इसमें जो रासायनिक तेल होता है वो समय के साथ सूख जाता है और बाद में ये टुकड़ों में बिखर जाता है। इन छोटे छोटे टुकड़ों में बिखरा ये प्लास्टिक हवा के साथ उड़कर कई किलोमीटर की दूरी तय कर लेता है, जिसके कुछ हिस्से समुद्र में गिर जाते हैं तो कुछ चट्टानों में फंस जाते हैं। अगर फ्यूचर में किसी इंसान ने यहाँ आकर खुदाई की तो उसे ये प्लास्टिक के टुकड़े जरूर दिखाई देंगे। और दोस्तों, यही एक चीज यानी कि प्लास्टिक उन्हें हमारे बारे में जानकारी देगी। लेकिन दोस्तों, उस भविष्य की पीढ़ी को ये जानकर बड़ा ही दुख होगा कि उनके पूर्वजों ने अपने खुद के स्वार्थ के लिए ये खूबसूरत पृथ्वी का कैसा सर्वनाश किया होगा। इसके अलावा उनके पास और कोई सबूत हमारे बारे में नहीं बचेगा। दोस्तों, हम इस वीडियो के माध्यम से जान ही गए होंगे कि कुदरत हमारे बगैर भी अच्छे से फल फूल सकती है, लेकिन हम इंसानों को ये समझना चाहिए कि कुदरत के बिना हम कुछ नहीं है, ना ही हम कुदरत के बिना कुछ कर पाएंगे। हम इंसान जिस तरह छोटी छोटी ज़मीनों के लिए झगड़े कर रहे हैं और अपनी धरती को बर्बाद कर रहे हैं, हो सकता है हमारे आने वाली पीढ़ी ये खूबसूरती देख भी ना पाए। इस विषय में सोचिएगा ज़रूर, और आपकी सोच क्या कहती है ये हमें हमारे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। हमें आपके कमेंट्स का इंतज़ार रहेगा।
तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में बस इतना ही। आशा करते हैं कि आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा और आपको इस विषय में सोचने पर ज़रूर मजबूर किया होगा कि हम इंसान सच में इस पृथ्वी पर क्या छोड़कर जा रहे हैं। ऐसे ही जानकारी से भरे वीडियो को आगे भी अगर आप देखना चाहते हो तो हमारे इस Amazing Earth चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। वीडियो पूरा देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों। फिर मिलते हैं ऐसे ही एक नए रोचक वीडियो में। तब तक के लिए आपका होस्ट और दोस्त माही आपसे इजाज़त लेता है। जय हिंद, जय भारत।